Welcome to class number nine. Trigonometry में मिक्स्ड क्वेश्चंस को अब हम देख रहे हैं। टाइप वाइज पूरा trigonometry खत्म कर चुके हैं। मिक्स क्वेश्चंस की एक या दो क्लासेस अभी और चलेंगी, इसके बाद फिर हम चलेंगे अपने अलजेब्रा के टॉपिक पर। क्वेश्चन नंबर 131, इसे ट्राई करिए। आप आइडेंटिटी लगा सकते हैं, वैल्यू पुटिंग कर सकते हैं, जो मेथड आपको समझ में आए वो लगा सकते हैं। कुंदन कह रहा है सेवन, अमर भी कह रहा है सेवन। आप कह रहे हो कि हम्म, फाइव से ज़्यादा आना चाहिए, फाइव से ज़्यादा आना चाहिए क्योंकि सब कुछ प्लस में जा रहा है। हम्म, हम्म। तरुण आप ट्राई कर रहे हो ना? देखो पूरी क्वेश्चन लिखी है, एक ही वेरिएबल है ए ए, तो एक ही कोई सूटेबल वैल्यू अपन यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। हम्म, हम्म, हम्म। एक्सपांड करके भी कर सकते हैं। सॉल्यूशन देखें इसका। ना प्रेफरेंस रहेगा trigonometry में कि ज़्यादा से ज़्यादा सवाल, अगर दस सवाल है तो कोशिश करेंगे कि कम से कम सात सवाल ऐसे हों जो वैल्यू पुटिंग से अपने बन जाएं। कुछ सवाल ऐसे डेफिनेटली होंगे जहाँ पे वैल्यू पुटिंग नहीं हो सकती है, उनको दिमाग लगा के सेकंड राउंड में सॉल्व करेंगे और कोशिश रहेगी कि वैल्यू पुटिंग जहाँ जहाँ दिखे लगा लें। यहाँ पर भी लगा सकते हैं क्योंकि देखो ये है पूरा वेरिएबल, ये है मेरा कांस्टेंट, तो एक ही वैल्यू कुछ भी पुट करो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला क्योंकि ऑप्शंस मेरे सारे कांस्टेंट में दिए हुए हैं। कल की क्लास में भी ये बात करी थी। और साइन और कॉस जब भी साथ में दिखे तो एक तो 45 डिग्री लगा सकते हैं। यहाँ पे जीरो और 90 क्यों नहीं पुट करेंगे ए को? हम्म, एक तो ये वाले, हाँ ये जो इनवर्स वाली टर्म्स हैं ये मुझे not defined देने लग जाएंगी, ये प्रॉब्लम है जीरो और नाइन्टी के साथ, तो इनको तो नहीं पुट करेंगे। अब मेरे पास बचा 45 डिग्री, उसको यहाँ पे पुट कर देते हैं। 45 यहाँ पे पुट करेंगे तो वन बाय रूट टू, ये हो जाएगा रूट टू, तो इस वाले ब्रैकेट में मुझे क्या मिलेगा one plus two upon root two, उसको स्क्वायर कर दूंगा मैं तो नाइन अपॉन टू। सेम चीज़ इस ब्रैकेट में भी रिपीट होगी तो इसको मल्टीप्लाई बाय टू कर देते हैं, बराबर हो जाएगा के प्लस ये दोनों 45 पे वन वन हो जाएंगे, नौ से ये हट जाएगा, दो माइनस कर देंगे तो के की वैल्यू आ जाएगी सेवन। वैल्यू पुटिंग को यहाँ पे अप्लाई करेंगे।
वैल्यूज़ तो अपने को दिख रही हैं, क्या पुट करना है क्या नहीं पुट करना है, इस तरह से अपने को देख के एलिमिनेट करना पड़ेगा कि मेरा वन बाय ज़ीरो का फॉर्म नहीं बनना चाहिए और ज़ीरो बाय ज़ीरो का फॉर्म नहीं बनना चाहिए जहां पर भी मैं वैल्यू को पुट कर रहा हूँ। ये होता है नॉट डिफाइंड का फॉर्म। इसके अलावा मैं कुछ भी कर सकता हूँ। आगे चलें, नंबर 132, इसको सिंपली सी आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई भी करेंगे तो कुछ ऐसा मिलेगा तो है नहीं, तो करनी तो यहाँ पे वैल्यू पुट पड़ेगी ही। थीटा की क्या सूटेबल वैल्यू मैं पुट कर दूं, 90 अगर मैं पुट करूं तो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, साइन 91 हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो दे देगा, तो डिनोमिनेटर में जीरो बन रहा है मतलब नॉट डिफाइंड का फॉर्म बन जाएगा, इसलिए 90 डिग्री को अवॉइड करेंगे। अब यहाँ पे दिख रहा है कि अगर मैं इसको नॉट डिफाइंड की जगह इसको मैं जीरो बना दूँ, मतलब थीटा की वैल्यू अगर मैं जीरो डिग्री पुट करूँ, ये तो मेरा नीचे दे देगा, ये जीरो तो वन और ऊपर भी वन हो जाएगा। एक्स की वैल्यू मेरी आ रही है वन। इसी जीरो डिग्री को अब मैं अगर यहाँ पे पुट कर दूँ तो ये मुझे देगा वन अपॉन वन, मतलब बेसिकली वन। ऑप्शन में भी एक्स की वैल्यू वन पुट, पुट करने पर वन आना चाहिए, तो यहाँ पर नहीं आ रहा, यहाँ पर वन बाय टू हो रहा है, यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर भी नहीं आ रहा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा। Value putting. क्वेश्चन 133, वापस देखो, वेरिएबल से आप कांस्टेंट में जा रहे हो तो एक ही कोई भी सूटेबल वैल्यू पुट कर दो जो नॉट डिफाइंड ना बनाए इस वाले सेट पे। अमर कह रहा है ऑप्शन डी। तो आप वापस कोसेक और सेक, कोसेक और सेक दिख गया, तो मैं जीरो डिग्री और 90 डिग्री तो नहीं पुट कर पाऊंगा क्योंकि वो मुझे नॉट डिफाइंड के फॉर्म देंगे। नेक्स्ट क्या सूटेबल वैल्यू रहती है, साइन कॉस रहे तो 45, 45 डिग्री, बस यहाँ पे पुट कर दो, ये हो जाएगा रूट टू, ये मुझे देगा वन अपॉन रूट टू, तो ये वाला ब्रैकेट मुझे देगा one upon root two. Same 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 चीज़ यहाँ पर भी रिपीट होगी, वन अपॉन रूट टू, और ये मुझे दे देगा वन प्लस वन टू, ये भी टू, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई होके मुझे देंगे वन।
इस तरह के तमाम सवाल दिखते हैं एसएससी में, तो अगर कुछ भी ऐसा कांस्टेंट वगैरह टर्म यहाँ पे दिखने लगे तो आप, आपके दिमाग में क्लिक होना चाहिए कि मैं यहाँ पे वैल्यू पुटिंग कर सकता हूँ। आगे चलें। तरुण, आपको वैल्यू समझ में आ रही है ना, क्या क्यों एलिमिनेट कर रहे हैं और क्यों ये पुट कर रहे हैं? हम्म। हाँ करेक्ट, नॉट डिफाइंड के फॉर्म नहीं बनना चाहिए, उसके अलावा मैं कुछ भी कर सकता हूँ। क्वेश्चन नंबर 134, अब उन्होंने कंडीशन डाल दी है कि 0 90 नहीं कर सकते। कुंदन कह रहा है ऑप्शन सी होना चाहिए। सेक 30 की वैल्यू चाहिए। देखो सेक थीटा और यहाँ कॉस थीटा आ रहा है। एक तो ये फॉर्म समझना पड़ेगा, ये x minus one upon x जैसा बनता है अलजेब्रा में, ये x upon one, x minus one upon x जैसा बनता है। तो थीटा की क्या वैल्यू मैं रख दूं यहाँ पे? 45 तो नहीं पुट करेंगे क्योंकि वो मुझे रूट टू देगा और रूट टू फिर कहीं पर कटेगा वटेगा नहीं, और मुझे तो थ्री बाई टू बनाना है, तो 45 डिग्री से तो नहीं बनने वाला। कुंदन कह रहा है कि 60 डिग्री पुट कर दो। 60 डिग्री क्यों चूज करी? 30 डिग्री भी चूज कर सकता था, 60 ही क्यों? हाँ, क्योंकि मुझे वन बाय टू वाला फॉर्म दे देगा, तो मुझे रूट थ्री से डील नहीं करना पड़ेगा। 60 डिग्री पुट करेंगे तो ये मुझे देगा टू माइनस ये देगा one upon two, two two ज़ा फोर माइनस वन करेंगे, ये मुझे थ्री बाई टू दे रहा है, वही मेरा राइट हैंड साइड भी आ रहा है, मतलब 60 डिग्री मेरा यहाँ पे सही है। सेक 60 कितना बनेगा? 2, ऑप्शन सी यहाँ पे बन जाएगा। अमर प्रॉब्लम आई इसमें? ठीक। क्वेश्चन नंबर 135, थीटा उन्होंने डिफाइन कर दिया है कि 0 90 नहीं लेना है। 30 सेकंड बचे।
थीटा की क्या वैल्यू पुट करूं? अमर कह रहा है ऑप्शन सी। तरुण क्या थीटा की वैल्यू पुट करूं यहाँ पे? आ, कुंदन का भी सी आ रहा है। तरुण थीटा की क्या वैल्यू पुट करूं? 45 यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे 45 पुट करेंगे तो वन और वन हो जाएगा, ए की वैल्यू मुझे मिलेगी वन अपॉन टू। सेम चीज़ यहाँ पे पुट करूंगा तो बी की वैल्यू मुझे क्या मिलेगी, one upon root two plus one upon root two मतलब रूट टू। अब ए और बी की वैल्यू मिल गई, इसे मुझे ऑप्शंस में पुट करके देखना पड़ेगा, जो ऑप्शन सेटिस्फाई कर देगा वही मेरा आंसर हो जाएगा। तो अगर पहले वाले को देखें बी स्क्वायर मतलब टू हो जाएगा, और यहाँ पे टू और ब्रैकेट में one upon two plus one, तो थ्री बाई टू का फॉर्म बनता है, ये तो नहीं बनेगा। सेकंड वाले में अगर पुट करेंगे तो सेम प्रॉब्लम यहाँ पर भी आएगी, यहाँ पे टू आ रहा है और यहाँ पे one by two minus one by two ये भी नहीं दे रहा। थर्ड वाला टू टाइम्स है, मतलब यहाँ पे कर दिया आपने वन, बी स्क्वायर मतलब टू माइनस वन ये बन रहा है। डी वाले को अगर चेक करें तो टू टाइम्स और ये प्लस वन ज़्यादा हो जाएगा तो ये भी नहीं बनेगा। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। तो थीटा की सुटेबल वैल्यू डाल के आपने ए निकाला और बी निकाला, उस ए और बी को आपने ऑप्शंस में पुट किया, जो सेटिस्फाई किया वही आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 136, कुंदन का ऑप्शन सी आ रहा है, नहीं ये है, ये है, इसकी वैल्यू निकालनी है। अमर भी कह रहा है ऑप्शन सी। तरुण क्या करें इसमें, किसकी वैल्यू पुट करें? थीटा डिग्री यहाँ पे ले लेते हैं। देखो वापस जीरो नाइन्टी में प्रॉब्लम ये क्रिएट करेंगे, सेक और कोसेक, वो नॉट डिफाइंड का फॉर्म बना देंगे तो नहीं ले सकते हैं। 45 जब भी साइन कॉस जैसा दिखता है तो 45 लेना अपने लिए बेस्ट रहता है। 45 डिग्री यहाँ पे ले लिया। पी की वैल्यू कितनी निकलेगी? Root two, root two. Q की वैल्यू कितनी निकलेगी? Two root two. अब इसमें पुट कर दो, जो आंसर दे दे वही करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा टू रूट टू और रूट टू का स्क्वायर करेंगे टू माइनस वन, मतलब यही आना चाहिए। ऑप्शन में वन नहीं होगा, पी की वैल्यू रूट टू है ये नहीं होगा, टू पी ये मुझे दे देगा, फोर तो नहीं होगा, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट। Question number 137, टेन थीटा की वैल्यू निकालनी। अमर कह रहा है ऑप्शन ए। आपका भी आ रहा है कुंदन? यहाँ पे मुझे दो तरीके दिख रहे हैं इसे सॉल्व करने के। एक तो थीटा की सूटेबल वैल्यू पुट कर दो, दूसरा एक मैंने आपको कंपैरिजन बेस सिखाया था साइन और कॉस में। पूरी इक्वेशन को पूरी इक्वेशन को दो से डिवाइड कर दो, sine theta plus cos theta बराबर one by two plus root three by two. तो अगर मैं साइन थीटा को देखना चाहूँ, वन बाई टू कितने एंगल पे देगा? थर्टी डिग्री पे। Cos theta root three by two कब देता है? थर्टी डिग्री पे। एंगल मुझे यहाँ पे दिख गया, पुट करेंगे आंसर आ जाएगा। हाँ, तो दो कॉमन जैसे आपने लिया, सेम चीज़ मैंने करी, दो कॉमन लेके उसको यहाँ पे इस तरफ ले आए राइट हैंड साइड पे। तो साइन थीटा और कॉस थीटा दो चीज़ें प्लस में आ रही है, यहाँ पे भी दो चीज़ें प्लस में आ रही हैं, और मुझे दिख भी रहा है कि root three by two one by two से तो मैं अच्छी तरह से फैमिलियर हूँ, कौन से मुझे ratios देते हैं, तो यहाँ से अपन कंपेयर कर सकते हैं इनको ऐसा। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर 138। अमर कह रहा है डी। अमर एक क्वेश्चन आगे का सॉल्व कर लेते, जीरो आएगा। देखें तरुण क्या कर रहा है इसमें। ये पाई है, पाई मल्टीप्लाई बाय एक्स। देखो इतनी मुझे इक्वेशन दी हुई है ना, वेरिएबल भी एक ही है इसमें एक्स, इसके अलावा तो और कुछ वेरिएबल है नहीं। ऑप्शन भी मेरे सारे के सारे कांस्टेंट हैं, तो अगेन वेरिएबल से कांस्टेंट की तरफ आप जा रहे हो, तो कोई भी अपनी सूटेबल वैल्यू एक्स की पुट कर दो, कोई भी सूटेबल वैल्यू एक्स की पुट कर दो जो आपका काम आसान बना दे। जीरो तो नहीं पुट कर सकते है ना, not defined का फॉर्म बना देगा। अगली सूटेबल वैल्यू वन, एक्स की वैल्यू अगर मैं वन पुट कर दूं तो ये वाला एक्सप्रेशन मेरा कितना बन जाएगा, टू। दो पहले से यहाँ पे है तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे, ये हो जाएगा वन, यहाँ पे वन हो गया तो pi by two, sine pi by two कितना होता है, हाँ तो इस साइन नाइन्टी हो गया मतलब वन, तो वन इक्वल टू वन वही इक्वेशन बन रही, मतलब सही हो रहा है ये तो। एक्स की वैल्यू वन है, यहाँ पे पुट कर दो, one minus one zero, option number C D. आप जब जब भी देखो सिंगल इक्वेशन दी है तो अपने हाथ तो बंद गए, अब इसमें कुछ नहीं कर सकते, एक ही वेरिएबल है तो, और ऑप्शंस मेरे यहाँ कांस्टेंट में आ रहे हैं, मतलब वेरिएबल को कुछ अपने हिसाब से मैं पुट कर सकता हूँ जो मुझे बेस्ट सूटेबल वैल्यू लगे। तो मैं जीरो से स्टार्ट करना चाहूँगा, पर जीरो मेरा नॉट डिफाइंड बना रहा है, इसलिए मुझे नेक्स्ट वन दिख रहा है, इसलिए मैं यहाँ पे वन पुट कर रहा हूँ और वो इक्वेशन को सेटिस्फाई भी कर रहा है। इसलिए तो क्वेश्चन जो भी आएंगे वो इसी तरह से डिजाइंड भी होंगे कि आपका जो माइंड है वो स्टेप बाय स्टेप इसी तरह से सोचे। ऐसा नहीं होगा कि कहीं पे one by three minus two by five ऐसा कुछ पुट करवा रहे हो, ऐसा नहीं होगा। कुछ कुछ सूटेबल नंबर्स ही एग्जामिनर भी थोड़ी दया रखेगा अपने पे। चलो क्वेश्चन वन थर्टी नाइन, यहाँ पे थीटा पुट कर सकते हैं क्या? ना इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगे थीटा को पुट करके, थीटा पट, पता नहीं चलेगा। जो अपना स्टैंडर्ड है zero, thirty, forty five, sixty, ninety को पुट करके अपन ये नहीं ला पाएंगे। तो आपको अंतर यहाँ पहले मैं आपको दिखाना चाह रहा था ना, अभी तक मैं आपको वैल्यू पुटिंग देता जा रहा था कि आराम से इसकी वैल्यू पुट कर दो, उसकी वैल्यू पुट कर दो। अब मैंने आपको ये क्वेश्चन डाला तो अपने को दिखना चाहिए, ऐसा ना हो कि अपन फिर से वैल्यू डालने इसमें बैठ जाएं, पुट करने लगे, जीरो डाल के थर्टी डाल के टेस्ट कर रहे हैं, तो वहाँ अपन फंस जाएंगे, फिर टाइम वेस्ट कर जाएंगे। तो ये चीज़ अपने को थोड़ा सा स्मार्टली देखनी पड़ती है, कहाँ पे वैल्यू पुट होगी कहाँ पे नहीं होगी। अमर कह रहा है कि ऑप्शन बी आना चाहिए। क्या बोल रहे हो तरुण आप? हम्म, आप कह रहे हो कि पूरी इक्वेशन को कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर दो, यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, यहाँ one upon cos square theta हो जाएगा। एक चीज़ देखो आप मिस कर रहे हो, वन दिख रहा है आपको, कॉस स्क्वायर थीटा दिख रहा है आपको, है ना, कुछ बना सकते हैं इनका एग्जैक्टली। इसको उस तरफ ले जाएंगे तो कॉस फोर थीटा की वैल्यू साइन स्क्वायर थीटा के बराबर है।
यहाँ तक तो मैं पहुँच गया। अब क्या करूँगा, इसको मैं ओपन कर दूँगा, है ना, इसको साइन कॉस में तोड़ दो। तो इसको लिख सकते हैं sine square theta upon cos square theta plus sine four theta upon cos four theta. अब पहली इक्वेशन तो ये थी, इसका यूज करके यहाँ पे पुट कर सकते हैं कुछ ना कुछ, या तो सबको साइन बना दो या सबको कॉस बना दो, या तो सबको साइन बना दो या सबको कॉस बना दो, है ना। अब यहाँ से दिखने लगा कुछ, तरुण समझ में आ गया? इसके आगे क्या करेंगे? हाँ, या तो साइन को कॉस में बदल दो यूजिंग इक्वेशन नंबर वन। आप कह रहे हो साइन स्क्वायर थीटा को हटा के यहाँ पे लिख दो कॉस की पावर फोर थीटा, साइन सब जगह से हटाना है तो यहाँ से भी हटाना पड़ेगा। यहाँ पे क्या लिखेंगे? फोर थीटा तो नहीं लिखेंगे, पहले से ही साइन फोर थीटा लिखा हुआ है। यहाँ पे क्या लिखें? साइन को बदल तो रहे लेकिन पावर भी तो है ना अपने पास। यहाँ साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू कॉस फोर थीटा है, यहाँ पे साइन फोर दिया हुआ है, तो या तो उसको स्क्वायर करके यहाँ पे लिखो, पावर भी तो मैच करानी पड़ेगी अपने को। साइन फोर की इस, इस इनको स्क्वायर कर दोगे, इनको स्क्वायर कर दोगे तो यहाँ पे मुझे कितना देगा कॉस, पावर बता दो मुझे। नहीं, यहाँ की पावर बताओ कुंदन, क्या पावर लिखें यहाँ पे? छः लिखें, आठ लिखें, क्या लिखें? हाँ, वैल्यू सब्सटीट्यूट करोगे आपको इसका आंसर पूरा कट के मिलेगा। यहाँ तक तो आपको स्टेप समझ में आ गई है, है ना। इसको यूज़ करके आपने इक्वेशन नंबर वन बना ली, यहाँ पे पहली चीज़ हो गई। अब आपके पास टेन स्क्वायर थीटा और टेन फोर थीटा आ रहा है, तो इनको अगर मैं साइन और कॉस में तोड़ दूं तो उसके बाद यहाँ से वैल्यू पुट करके उनको सिंप्लीफाई कर लूँगा। बस यही, ये एक इक्वेशन बना के आपको इस स्टेप पे लाना है उसको।
आप आप कह रहे हो कॉस की पावर फोर, इसको यहाँ पे हटा के साइन स्क्वायर थीटा लिख दो, इसको भी फिर लिखना पड़ेगा, यहाँ पे लिख देंगे, इसको साइन थीटा लिख देंगे, ये हो जाएगा sine theta plus sine square theta. और ये सबको कॉस में कन्वर्ट कर दो, क्योंकि यहाँ पे ना कॉस की इक्वेशन दी है, ये मेरे यूज में आ जाएगी। साइन के बजाय कॉस में कन्वर्ट करो, ऊपर कॉस करना है तो कॉस फोर थीटा कर दो, नीचे था कॉस स्क्वायर थीटा, ये बराबर जाएगा sine four, sorry plus plus square theta, नीचे तो कॉस फोर थीटा है। सबको कॉस में कन्वर्ट कर लो, ऊपर हो जाएगा कॉस एट थीटा। सबको एक में कन्वर्ट करो ना, साइन अलग अलग क्यों कर रहे हो उसको? देखो यहाँ पर इसको मैं पूरा कर दूं पहले, देखो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा प्लस यहाँ पे हो जाएगा कॉस फोर थीटा, इसकी वैल्यू ऑलरेडी वन दी है तो आंसर मेरा हो जाएगा वन। अब बताओ क्या बोल रहे हो? साइन का पावर फोर थीटा, नहीं समझा आप क्या, इसके बाद क्या बोल रहे हो, किसको चेंज करूं मैं? साइन स्क्वायर थीटा, आप ऐसा बना रहे हो उसको, sine square theta plus cos square theta, वैसे भी कर लो, दोनों तरीके से बन जाएगा। आगे चलें, ये सवाल मैंने पहले भी दिखाया है आपको, है ना, तब साइन लिखा था यहाँ पे, तब हाँ, तब यहाँ पे साइन की टर्म्स थी। अब की बार प्रैक्टिस के लिए मैं आपको कॉस की टर्म्स दे रहा हूँ, अब सॉल्व करो। थीटा की वैल्यू पुट होगी क्या? नहीं होगी, वैल्यू पुटिंग तो गया। जहाँ जहाँ तक मुझे याद है जब इसको सॉल्व किया तो रीअरेंज करके इसको सॉल्व करना पड़ा था, क्योंकि यहाँ पे भी कॉस स्क्वायर थीटा और वन तो दिख रहा है।
बनाए। कॉस स्क्वायर थीटा को राइट हैंड साइड पे ले जाएंगे तो साइन स्क्वायर थीटा बन जाएगा। कॉस इसमें से और उसमें से एक कॉस कॉमन निकाल रहा हूँ, तो कॉस को सी लिख लेते हैं ना, आसान पड़ेगा सब जगह। एक कॉस में बाहर निकाल रहा हूँ, यहाँ पे हो जाएगा one plus cos square sorry C square, और यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर। यहाँ तक पहुँच गए, पर मुझे सब कुछ चाहिए साइन की टर्म्स में। साइन एक तो आ गया, यहाँ पर नहीं आया। इसको अगर मैं स्क्वायर कर दूँ तो साइन वाइन कुछ मुझे बना के दे देगा, प्लस एक कॉस स्क्वायर मुझे अंदर दिख रहा है तो पहले इसको साइन में कन्वर्ट कर लेता हूँ। अंदर मुझे मिल जाएगा टू माइनस साइन स्क्वायर, ठीक है। अब इनको मैं स्क्वायर कर दूंगा दोनों तरफ, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो वन माइनस साइन स्क्वायर यहाँ पे होगा, इसका स्क्वायर करेंगे चार प्लस साइन का पावर चला जाएगा four minus four times sine की पावर टू, और यहाँ पे होगा साइन की पावर फोर। अब इसको ओपन करना पड़ेगा, ये हो जाएगा फोर प्लस साइन की power four minus four sine square minus four sine square minus sine की पावर सिक्स प्लस फोर साइन की पावर फोर, और यहाँ पर ऑलरेडी साइन की पावर फोर है। एक तो ये पावर फोर यहाँ पे कट जाएगी, फोर मेरा बराबर आ रहा है, सबको उस तरफ ले जा रहा हूँ, साइन की पावर सिक्स प्लस ये माइनस हो जाएगा साइन की पावर फोर, और ये प्लस होके देंगे एट की पावर साइन स्क्वायर। और अपने से उन्होंने पूछा है साइन की पावर सिक्स आ गया, माइनस फोर साइन की पावर फोर वो भी आ गया, और एट साइन की पावर टू वो भी आ गया, तो इसका आंसर होगा फोर, ऑप्शन नंबर डी। यह है उसको सॉल्व करने का स्टैंडर्ड तरीका। अब वैल्यू पुटिंग इसमें कर नहीं पाएंगे तो वो वो तो ऑप्शन ही अपना एलिमिनेट हो गया। इस चीज़ को अपन याद रख सकते हैं। इसका जो स्टैंडर्ड वैल्यू आती है वो आती है चार, अगर याद रख सको तो बेहतर है। ये बन सकता है जब यहाँ पे साइन हो जाए, यहाँ पर भी साइन स्क्वायर हो, यहाँ पर साइन का क्यूब हो, वो वन के बराबर दिया हो, तब यहाँ पे कॉस हो जाएगा, यहाँ पर फोर कॉस फोर हो जाएगा, और यहाँ पर eight sine sorry cos two हो जाएगा। तो जब यहाँ पर यही दो क्वेश्चन टाइप मेरी नॉलेज में तो है, तो इनका स्टैंडर्ड अपन चार याद रख सकते हैं।
रेसी देखो बन तो बहुत कुछ सकता है, पर वो फिर सॉल्व करने में जो है अपने को नानी याद आ जाएगी। हाँ तो वो पर अपना एग्ज़ाम खा जाएगा, क्योंकि ये स्टैंडर्ड हैं, सबको पता है, तो इसको अपन याद रख लेंगे तो कंपटीशन में सबके बराबर आ जाएंगे। आइडेंटिटी देखो इसलिए आ रही क्योंकि यहाँ पे कांस्टेंट से आप जा रहे हो, वेरिएबल से आप जा रहे हो कांस्टेंट पे, है ना, तो कुछ हम्म, हाँ ये ये आइडेंटिटी, इसे आइडेंटिटी मान सकते हैं। इस, ये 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 जो है, हाँ कोई भी यहाँ से कोई भी सूटेबल थीटा की वैल्यू यहाँ पर जाएगी तो एक आइडेंटिटी की तरह काम करेगी, तभी ये एक, एक कांस्टेंट दे रहा है। अगर आइडेंटिटी ना होती तो ये कांस्टेंट नहीं देता, हमेशा चार आएगा, हमेशा चार आएगा, क्योंकि आप देख रहे हो ना यहाँ पे इंडिपेंडेंट है वो। इसको इसको हाँ इस इस फॉर्म को अगर याद रख लेंगे तो थोड़ा सा अपने को अगर एग्जाम में ऐसा आया क्वेश्चन तो अपने को एडवांटेज हो जाएगा, वरना सॉल्व करने का तरीका तो ये है, बहुत शायद ही ये दिमाग एग्जाम में सूझे कि इतनी बार स्क्वायर करना है और ये सब करना है। क्वेश्चन नंबर 141, ये वाला, ये पुराना सवाल है, बहुत सर्कुलेशन में है, के मान के कर सकते हैं, करेक्ट। अब एक्स दिया ही हुआ है तो एक्स बोलो, के बोलो, कुछ भी बोल दो। आ, जैसे मान लो कि आप पूछ रहे हो के क्या होता है, अगर मैं बोलूँ वन अपॉन टू बराबर है टू अपॉन फोर, ठीक है, बराबर फोर अपॉन एट, और इसको मैं बोल दूँ के के बराबर है, मतलब के इसके भी बराबर है, के इसके भी बराबर है, के इसके भी बराबर है, होंगे तो अल्टीमेटली सब वन अपॉन टू ही। तो ए, एक आप नंबर एज्यूम कर लेते हो जो इनके बराबर, जब भी कॉन्स्ट आपको बराबर इक्वल टू दिया रहता है दो से ज़्यादा में, एक दो या दो से ज़्यादा में, तो उनको आप इंडिविजुअली मान सकते हो कि वो किसी नंबर के बराबर है। कुंदन कह रहा है कि ऑप्शन बी होना चाहिए। जैसे इसी सवाल की अगर बात करें तो ये दिया है बराबर इसके दिया है, अगर इसको मैं ना भी लिखता, मान लो कि मैंने यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है और यहाँ से भी एक्स में हटा रहा हूँ, इसको मुझे बताना है कि किसके बराबर होगा, जो भी ये वैल्यू आएगी, के बोल देते हैं कि चलो ये के होगा, और मुझे यहाँ पे भी के की वैल्यू निकालनी है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ के जो है वो बराबर होगा इसके वन प्लस साइन ए, तो शॉर्ट में लिख लेते हैं अभी के लिए, साइन ए one plus sine B, one plus sine C. और मैं ये भी कह रहा हूँ कि के जो है वो बराबर है किसके, इसके भी, क्योंकि सब आपस में बराबर है। One minus sine A, one minus sine B, यहाँ पर वन माइनस साइन सी। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो आपस में, वन और टू को, तो यहाँ मिल जाएगा मुझे के का स्क्वायर बराबर होगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, ये कॉस स्क्वायर ए मिलेगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे कॉस स्क्वायर सी। के की वैल्यू निकालनी थी, अंडर रूट लेंगे तो अंडर रूट लेंगे तो यहाँ पे प्लस माइनस दोनों हो सकता है, क्योंकि स्क्वायर करने पे वो पॉजिटिव दे देगा, और यहाँ पे C A dot C B dot C C, option number B, ऐसे ये बन जाएगा। पुराना क्वेश्चन है, लगभग सभी लोग इसके बारे में जानते हैं। आगे चलें, अब है थोड़ा सा चैलेंज, अब है चैलेंजिंग सवाल। ये भी एक क्वेश्चन टाइप की तरह से ट्रीट कर सकते हैं ना, बीस डिग्री निकालना आता है ना सत्तर डिग्री निकालना आता है, मल्टीप्लाई भी कर देंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। आइडिया है किस तरह से अप्रोच करते हैं इनमें, क्या एंगल वाला? चलो आ, देखो ये दोनों एंगल कुछ खास हैं, नब्बे बन रहा है दोनों का सम। आ, नहीं यहाँ तक तो ठीक है कि ए प्लस बी अगर मैं बोल रहा हूँ वो दोनों नाइन्टी के बराबर है, है ना। क्वेश्चन टाइप है, अगर ये अगर ये नहीं समझ में आएगा तो इस तरह के सवाल अपन कर ही नहीं सकते, तो श्योरिटी। ए प्लस बी अगर सम आपका जरूरी नहीं कि हमेशा नब्बे ही बने, बहुत सारी चीज़ों के लिए बनता है, सब कुछ मैं यहाँ कंडीशंस लिख लिख देता हूँ। अगर तीन में अगर तीन एंगल्स होते हैं A plus B plus C, अगर सम 180 डिग्री होता तो मैं उन इंडिविजुअल को क्या करता, हर एक को 60 डिग्री पुट करता कि तुम भी 60, तुम भी 60, तुम भी 60।
उसी तरह से अगर ए प्लस बी दो का सम अगर 90 डिग्री बन रहा है, तब मैं इंडिविजुअल को क्या पुट करूं यहाँ पे 45 डिग्री, 45 45 डिग्री। अगर सम इनका 60 डिग्री बन रहा है 30 30, दोनों को 30 30 डिग्री आप पुट कर सकते हैं। यहाँ पे 180 था तो बराबरी में बांट देंगे 60 60, यहाँ पे बराबरी में डाल देंगे 45 45, यहाँ बराबरी में उसको बांट देंगे 30 30। ऐसा ऐसा हाँ ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि ये सब जो दिया रहता है ना, कोई ना कोई आइडेंटिटी पे बेस्ड होता है। आंसर भी आप देखो कांस्टेंट में लिखे हुए हैं, इसलिए ये लॉजिक काम करता है। इस चीज़ को अपने नोट्स में लिख लेना। जब भी ऐसा उटपटांग सा सवाल आए जहाँ पे अब देखो वैल्यू तो यहाँ पुट होंगी नहीं क्योंकि दोनों ने फिक्स कर दी एंगल्स, तो मल्टीप्लाई भी आप करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा नहीं, कुछ आपस में कटता हुआ ऐसा कुछ दिखेगा नहीं, तो या फिर बहुत लेंदी चला जाएगा, अगर आगे जाके दिखेगा भी तो टाइम खा जाएगा वो। इस तरह ये अप्रोच अपने को दिमाग में आना चाहिए। अगर इनका सम कुछ दिख रहा हो, नब्बे बन बन जाए, एक सौ अस्सी बन जाए, ऐसा कुछ बन जाए, कुछ फिक्स एक एंगल मुझे मिल जाए और जिसकी वैल्यू मैं निकाल सकता हूँ, साठ की निकाल सकता हूँ, कुछ भी दे दो, पैंतालीस निकाल सकते हैं, तीस डिग्री का निकाल सकते हैं, तो ये अप्रोच यहाँ पे लगाएंगे। अब सॉल्व कर दो इसको। अमर कह रहा है ऑप्शन ए। तो बेसिकली मेरा सवाल बन जाएगा कि ये दोनों सम नब्बे डिग्री बना रहे हैं तो ए प्लस बी को मैं पैंतालीस पैंतालीस यहाँ पुट कर दूंगा, तुम भी फोर्टी फाइव, तुम भी फोर्टी फाइव, तुम भी फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव का एंगल निकालना तो मुझे आता है, ये मुझे दे देगा टू प्लस रूट टू, ये मुझे दे देगा two minus root two. A square minus B square का फॉर्म बन गया, चार में से दो घटाएंगे दो, ऑप्शन नंबर ए। ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको लिख लेना। आगे चलें, लिख लिया आप लोगों ने। क्वेश्चन 143, देखो सेम प्रॉब्लम फेस हो रही है, है ना, दस डिग्री, इनको वैल्यू पुट कर नहीं सकते क्योंकि एंगल उन्होंने फिक्स कर दिया है। ऑप्शन मेरे सारे कांस्टेंट में आ रहे हैं, इसका मतलब है कि इन एंगल्स को मैं अपनी सुविधा अनुसार कुछ चेंज कर सकता हूँ। तो कुछ भी नहीं चेंज कर देंगे, कुछ लॉजिक चल रहा है, कुछ लॉजिक चल रहा है, उसको फॉलो करेंगे। अमर कह रहा है ऑप्शन ए।
<laughs> ए प्लस बी नब्बे डिग्री आ रहा है, मतलब पैंतालीस पैंतालीस डिग्री अब की बार मैं पुट कर सकता हूँ दोनों को। यहाँ दस को हटाएंगे फोर्टी फाइव लिख देंगे, इसको हटाएंगे फोर्टी फाइव लिख देंगे, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव, सेम बन गया यहाँ पे अब की बार। टू प्लस रूट टू यहाँ पर, टू माइनस रूट टू यहाँ पर, तो four minus two two. Question one forty four, Kundan कह रहा है थ्री बाय फोर। देखो इसको होल स्क्वायर नहीं बना पाएंगे, अगर यहाँ टू टाइम्स होता तब तो बन जाता होल स्क्वायर, पर यहाँ टू टाइम्स तो है नहीं। एंगल भी फिक्स करके दे दिए तो चेंज भी नहीं कर सकते, वैल्यू पुटिंग भी ख़त्म, और कुछ इसमें कन्वर्ट करके भी निकाल नहीं पाएंगे। तो इस तरह के सवालों में अपने को दिखना चाहिए कि यार ये नॉर्मल सवाल नहीं है, कुछ खास इसमें चल रहा है। तो दस और पचास समेशन अपना बनेगा साठ का, सिक्सटी डिग्री का बनेगा, तो दोनों को मैं तीस तीस डिग्री अब पुट करूंगा। इसकी जगह भी तीस, इसकी जगह भी तीस, थर्टी थर्टी, सॉल्व कर लो। ये देगा वन बाय फोर, ये देगा वन बाय फोर, यहाँ से भी one by four, three by four, option B यहाँ पे करेक्ट है ना। ये कुछ अलग डिफरेंट काइंड ऑफ क्वेश्चंस हैं, नॉर्मल से हटके हैं। अगर इस तरह की अप्रोच अपने को पहले से नहीं पता होगी तो इसमें फिर सॉल्व नहीं कर पाएंगे। आगे चलें, क्वेश्चन वन फोर्टी फाइव। अगर ए प्लस बी फिफ्टी बनेगा तो अपने को पच्चीस पच्चीस डिग्री डालना पड़ेगा, तो वो तो अपने को वैसे भी निकालना नहीं आता। अमर कह रहा है ऑप्शन सी। अलग अलग कौन कौन से एंगल दिख रहे हैं? बारह एक अलग है, अड़तालीस एक अलग है, चालीस एक अलग है। अब इनको जोड़ दो, अस्सी कहाँ बन रहा है, जोड़ी गलत रहे हो। A plus B plus C बराबर नाइन्टी डिग्री है, तो हर एक को मैं क्या पुट करूँ अब, पैंतालीस कैसे पुट करेंगे जब तीन आ रहे हैं यहाँ पे, तो तीस डिग्री बराबरी में बांटना है उनको, तीस डिग्री। इसको हटाओ, तीस लिखो, इसको भी हटा के तीस लिखो, ये भी तीस, थर्टी, थर्टी और ये भी थर्टी। तीन कैसे आ रहा है? हाँ, one upon three plus one upon three plus one upon three, one होगा ये, ऑप्शन नंबर सी। प्लस का साइन है ना बीच में, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है, वो दोनों मल्टीप्लिकेशन में, ठीक है। तो ये चार पांच सवाल कुछ नए जैसे हैं, इनको ध्यान में रखना, जब सॉल्व करना तो अपना गोला वोला बना लेना इन पर, चितकबरा वाला है। क्वेश्चन नंबर 146, हम्म, ऑप्शन डी। देखो सेक और टेन दिख गया तो ये तो मेरे दोस्त हैं, आइडेंटिटी से यहाँ से मुझे आइडेंटिटी याद आनी चाहिए। हाँ और देखो रूट फाइव आ रहा है ना, तो ट्रायंगल गेस करने में प्रॉब्लम आएगी। हम्म, अब राइट एंगल एज्यूम करके वन टू रूट, तो रूट थ्री वगैरह के अलावा कुछ आता है ना तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है एंगल, वो ट्रायंगल गेस करने में। तो थोड़ा सा अपन अपना स्टैंडर्ड अप्रोच रखें तो इस तरह में बेनिफिट, तो टाइम तो एटलीस्ट बचा देगा। अमर आपने क्या बोला था, ऑप्शन ऑप्शन डी बोला था। देखो साइन प्लस टेन की वैल्यू दी है टू प्लस रूट फाइव, तो मैं कह सकता हूँ साइन माइनस टेन की वैल्यू हो जाएगी one upon two plus root five. अब यहाँ पे आ, इसको इसको अगर मैं वो करना चाहूँ, अपना रैशनलाइज करना चाहूँ, पर मैं चाहूँगा कि रूट फाइव को आगे लिख लूँ, है ना, तो इसको भी मैं इसको मैं इसको करेंगे तो नीचे four square minus five square, मतलब मुझे नेगेटिव दे देगा, तो मैं नेगेटिव नंबर से नहीं डील करना चाहता। जब मेरे पास सुविधा है कि दो नंबर मेरे पास लिखे हैं तो मैं बड़े वाले को आगे लिख दूं, तो इसको मैं लिख लूँगा रूट फाइव प्लस टू, इसको मैं लिख लूँगा one upon root five plus two. अब इसको रैशनलाइज कर दूंगा तो मुझे पता है ये हो जाएगा पाँच, ये देगा चार, माइनस करते हैं तो वन, ये कॉन्जुगेट बन जाएगा रूट फाइव माइनस टू मुझे देगा। दोनों को जोड़ देंगे तो मुझे ये तो पता चल गया कि सेक थीटा की वैल्यू है रूट फाइव। अब मैं बना लूँगा अपना राइट एंगल ट्रायंगल। ये अगर थीटा है, ये रूट फाइव है तो ये वन हो जाएगा, तो ये टू हो जाएगा। बस पुट कर दो, साइन थीटा की वैल्यू हो जाएगी two upon root five, cos theta की वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन रूट फाइव। जोड़ जोड़ के मुझे दे देगा थ्री अपॉन रूट फाइव। तो कोसेक हो, कोसेक के साथ कॉट आ जाए, सेक के साथ टेन आ जाए, तो इनमें प्लस माइनस वाला फंडा अपने को याद आना चाहिए। हम्म आ, कौन से सवाल की बात कर रहे हो आप? हाँ हाँ, वैल्यू पुटिंग, हाँ हम्म निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं। अगर कुछ कुछ सवाल ऐसे होंगे जिन पे अगर आपको पाइथागोरस ट्रिपलेट दिख गई, लगा सकते हो, लगा के आप सॉल्व कर दो। देखो हम्म दोनों एक ही बात है, आप वैल्यू पुट कर रहे होते हो तब भी आप ट्रिपलेट का ही यूज कर रहे होते हो। टेबल ट्रिपलेट होती है मतलब उनका जब आप राइट एंगल ट्रायंगल, देखो कोई भी एंगल से आप बना रहे हो तो वो एक राइट एंगल ट्रायंगल तो बना ही रहा है, तो करस्पॉन्डिंग साइन तो ट्रिपलेट में होंगी ही होंगी। आप वैल आप थीटा की वैल्यू पुट कर रहे हो या फिर आप एक राइट एंगल ट्रायंगल को एज्यूम करके वैल्यू पुट कर रहे हो, दोनों एक ही बात है, दोनों एक ही बात है, नहीं दोनों एक ही बात है। हाँ Trigonometry है तो ट्रायंगल तो 90 डिग्री होगा ही होगा। तो कुंदन कुंदन आप जो पहले सोच रहे थे राइट एंगल ट्रायंगल बना के करने का, बिल्कुल कर सकते हैं, और वो सही से सही ट्रायंगल अपने दिमाग में आना चाहिए ना, ट्रायल एंड एरर हो जाता है वो। ये अपना बिल्कुल फुल प्रूफ मेथड की तरह काम करेगा। क्वेश्चन नंबर 147, ये ये सवाल तो पर्टिकुलरली आसान दिख रहा है, है ना, इनके इनके डिनोमिनेटर के कारण। अमर कह रहा है कि ऑप्शन ए आना चाहिए, कुंदन कह रहा है ऑप्शन सी आना चाहिए।
अरे सबसे बेसिक आइडेंटिटी लग रही है, सबसे पहली आइडेंटिटी लग रही है <laughs> ना। Sine square sine square theta plus cos square theta वाली आइडेंटिटी तो बेस में लग रही है, दोनों को जब मल्टीप्लाई कर दोगे आप तो ऊपर से साइन है कॉमन निकाल लिया, दोनों को सिंप्लीफाई कर रहे हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये ऊपर चला जाएगा, ये इस तरफ आ जाएगा, कॉस दोनों में नेगेटिव आ रहा है, है ना, तो दो यहाँ पे मुझे दे देगा नीचे। इसमें ऑप्शन पुट कैसे करेंगे, इसमें तो एक ही वैल्यू तो दी ही नहीं ऑप्शन में, है ना। हाँ साइन, अच्छा आप आप एक ही वैल्यू पुट करके देख रहे थे, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, यहाँ साइन ए पहले से था, ये दोनों कट गए, ऑप्शन ए आना चाहिए इसमें। अगर कोई वैल्यू आप पुट कर रहे हो जहाँ जिसको पुट करने पे ए और सी दोनों आ रहा है, कौन सी वैल्यू पुट करी आपने ए की, आपने 90 डिग्री पुट किया, आपने देखा कि ए और सी दोनों आ रहा है, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, ए की कोई दूसरी वैल्यू पुट करके इन दोनों में से एक को एलिमिनेट करना पड़ेगा। तो क्वाड्रेंट बदल भी दोगे तो देखो कोसेक और साइन ये दोनों तो एक ही क्वाड्रेंट में रहेंगे दोनों, भाई कोसेक और साइन तो एक ही क्वाड्रेंट में जाएंगे ना दोनों, तो एक दूसरे के भाई बहन है तो। हाँ कुंदन, आप जो कर रहे हो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपने ए की वैल्यू 90 डिग्री पुट करी, आपने बी और डी को एलिमिनेट कर दिया, पर आपने देखा कि दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो आपको ए की वैल्यू कोई और पुट करके देखना पड़ेगा इन दोनों को एलिमिनेट करने के लिए, एक एक को। और ये जो अभी सॉल्व किया ये अपना ट्रेडिशनल तरीका है। ट्रेडिशनल तरीके से क्यों गए, क्योंकि यहाँ नीचे आइडेंटिटी सीधी सीधी बनती हुई दिख रही थी। अगर कुछ और होता तो फिर मैं भी यहाँ पे वैल्यू पुट करता। ठीक है, आगे चलें। कुंदन आपको क्लियर है, कुछ डाउट है आपको? अच्छा, इस डिनोमिनेटर की वजह से स्टैंडर्ड तरीके से इसमें अप्रोच करना बेटर रहेगा। क्वेश्चन 148 वैल्यू पुट करेंगे क्या? कुछ पैटर्न तो अपने को दिख रहे हैं जहां देखते ही अपन बोल सकते हैं कि यार यहाँ तो वैल्यू पुट नहीं होगी।
ऐसा सवाल ऊपर सॉल्व किया है एक, तो अब ये बनना चाहिए। बीस सेकंड बचे। जब अपने को ये दिख गया कि भैया यहाँ वैल्यू पुट नहीं कर सकते, इससे ज़्यादा फर्दर तो ये सिंप्लीफाई भी नहीं होगा ना, सबसे बेसिक साइन कॉस में आ गया है, तो इसकी तरफ देखो, इसको कुछ करो, सिंप्लीफाई करो इसको। देखो कॉट, दोनों कॉट दिए हुए हैं, मतलब दोनों कॉस अपन कॉस अपन साइन दिए हुए हैं, और मुझे यहाँ पे साइन और कॉस में एक रिलेशनशिप पता है। तो जैसा मैं टेन वाले सवाल में कर रहा था ऊपर, टेन की पावर थ्री और टू ऐसा कुछ दिया था, टेन की पावर फोर और टू, सेम चीज़ यहाँ पे लगा देंगे। इसको बेसिक अगर लिख दें तो ये हो जाएगा, शॉर्ट में लिख रहा हूँ, कॉस की पावर सिक्स अपॉन साइन की पावर सिक्स माइनस कॉस की पावर टू अपॉन साइन की पावर टू। किसी भी एक रिलेशनशिप को, हाँ किसी भी एक, या तो कॉस में या साइन में, किसी भी एक में इसको कन्वर्ट कर लो। जैसे साइन को एलिमिनेट कर लेते हैं ना, इसको स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा नीचे कॉस की पावर थ्री, सॉरी नाइन, इसको कर देंगे ये हो जाएगा कॉस की पावर थ्री। ये फर्दर सिंप्लीफाई हो जाएगा, वन अपॉन कॉस की power three minus one upon cos, इसको सिंप्लीफाई करेंगे ये हो जाएगा वन माइनस कॉस स्क्वायर। बस वही चाहिए भी अपने को। हाँ, साइन स्क्वायर नीचे गया, कॉस क्यूब यहाँ पे मिल गया, साइन स्क्वायर मुझे पता है कॉस क्यूब के बराबर है, यहाँ पे हटा के फिर से कॉस क्यूब लिख दूंगा, ये दोनों मुझे वन दे देगा, ऑप्शन नंबर सी। अभी ऊपर टेन वाला सवाल अपन ने बिल्कुल इसी तरह से किया था, साइन और कॉस में किया था, फिर उसमें साइन या कॉस को एलिमिनेट कर रहे थे, सब्सटीट्यूट कर रहे थे। सेम चीज़ यहाँ पर भी है, चाहे आप कॉस को सब्सटीट्यूट कर दो या साइन को सब्सटीट्यूट कर दो, कोई भी कर दो।
समझ में आया क्या कर रहे हैं यहाँ पे? देखो पहले तो ये दिखना चाहिए कि यहाँ वैल्यू पुट नहीं कर सकते, बिल्कुल दो सेकंड लगने चाहिए इतना रियलाइज करने में कि वैल्यू वैल्यू पुट नहीं होगी। वैल्यू पुट नहीं होगी तो क्या करें, एक ही जब हम वैल्यू नहीं पुट कर पा रहे हैं तो इसकी तरफ देखो, और उसको कुछ फर्दर सिंप्लीफाई भी नहीं कर सकते, ये तो बिल्कुल बेस बेयर एंड बोन्स में, बेयर बोन्स में आ गया है तो, तो इसको सिंप्लीफाई करो फिर नॉर्मल तरीके से इसको कर कुरा के यहाँ से जो आपकी पहली इक्वेशन है यूज़ करके सब्सटीट्यूट करो और एलिमिनेट करने की कोशिश करो। आगे चलें, Question 149, option B, minus cot, एक ही में आ रहा है माइनस कॉट। तरुण कैसे अप्रोच करें इसको? एक तो वैल्यू पुट करके देख सकते हो कि भैया एक ही कोई वैल्यू पुट करो फिर ऑप्शंस में टेस्ट करो, एक, एक तरीका वो है। तो अगर एक ही वैल्यू लेनी ही होगी तो मैं यहाँ पे ऐसी नहीं लूँगा जिसमें मुझे रूट थ्री दिखे, मैं ऐसी लूँगा जिसमें सिंपल मुझे टू दिखे, मतलब थीटा की वैल्यू मैं सिक्सटी डिग्री पुट करूँगा। या नीचे प्लस में आ रहा है तो उसको जीरो भी बना सकते हैं। और जब भी अंडर रूट में आ रहा है तो एक चीज़ तो सिंपल है, इसको या तो सिंपल सा रैशनलाइज कर दो इसी स्टेप पे जहाँ पे ये भी दिख रहा है, है ना। इसी स्टेप पे अगर रैशनलाइज कर दें तो ऊपर होगा सेक ए माइनस वन बाहर आ जाएगा क्योंकि स्क्वायर था उसका अंडर रूट ले लिया, नीचे बन जाएगा sec square A minus one, वो होता है टेन स्क्वायर है, तो यहाँ पे मुझे दे देगा वो टेन ए। तो सिंप्लीफाई कर लेंगे तो यहाँ पे माइनस कॉट तो एक दिख रहा है और यहाँ पे कॉस ऊपर चला जाएगा, मतलब कोसेक बना देगा, ऑप्शन बी। स्टेप पे रैशनलाइज भी कर सकते हैं। जब भी अंडर रूट दिखे और यहाँ पे प्लस वन माइनस वन ऐसा कुछ हो, आइडेंटिटी का प्रयोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो अंडर रूट कैसे हटाएंगे, इसके बराबर कुछ दिया ही नहीं है ना, फिर इसको इसको स्क्वायर करेंगे तो ये स्क्वायर हो जाएगा, फिर मुझे वापस को अंडर रूट लेना पड़ेगा, तो दो दो बार ये खेल नहीं करेंगे। आगे चलें, आज का आखिरी सवाल, तीस सेकंड बचे।
नहीं बन रहा। देखो एंगल्स थोड़े कन्वीनियंट है। पंद्रह यहाँ पे देखो पंद्रह की वैल्यू यहाँ पे ऑलरेडी दे रखी है, बस सब्सटीट्यूट करना है इसको। कॉट सेवेंटी फाइव को लिख, हाँ कॉट सेवेंटी फाइव को लिख सकते हैं टेन फिफ्टीन लिख सकते हैं। यहाँ पे कॉट फिफ्टीन है तो इसको लिख दो कॉट फिफ्टीन। तो अगर इसको आप देखो तो ये बन गया x square plus one upon x square वाला फॉर्म, जहाँ पे एक्स की वैल्यू आपको पहले से दे रखी है। इसको लिख सकते हैं टू माइनस रूट थ्री का square plus one upon two minus root three का स्क्वायर, उसका कॉन्जुगेट में कर दूंगा तो ऊपर जाके वो मुझे देगा टू प्लस रूट थ्री का स्क्वायर। अब तो दिख ही रहा है मिडल टर्म जो रहेगी वो आपस में कैंसिल आउट हो जाएगी, ये मुझे चार देगा, ये मुझे तीन देगा, उसको डबल करना है मुझे, ऑप्शन नंबर बी। अलजेब्रा वाली टर्म्स अपनी यहाँ पे बन रही है। हम्म, पहले कंजुगेट करेंगे फिर सॉल्व करेंगे, क्योंकि कॉन्जुगेट होता हुआ दिख रहा है, वो नंबर उन्होंने अपने को कन्वीनियंट दिए हुए हैं। कैसे चेक करें, कर, करते हैं कि कॉन्जुगेट बनेगा कि नहीं बनेगा? इसका मुझे, इसका अगर मुझे चेक करना है कि कॉन्जुगेट बनेगा कि नहीं बनेगा, हाँ इस, हाँ इसका स्क्वायर करो, इसका स्क्वायर करो और माइनस कर दो। अगर वन दे रहा है तो मतलब कॉन्जुगेट बन जाएगा। और कॉन्जुगेट भी क्या बनेगा, इसको एज इट इज़ लिख लो, साइन बस चेंज कर दो, इसको भी एज इट इज़ लिख लो। ये दोनों कॉन्जुगेट है। कॉन्जुगेट होने का क्या मतलब है कि एक्स और वाई अगर कॉन्जुगेट हैं तो उनको मल्टीप्लाई करते हैं तो वो वन देते हैं। ये होता है कॉन्जुगेट होने का मतलब। हाँ, एक्स बराबर वन अपॉन वाई, तभी एक्स, तभी एक्स वाई मुझे वन दे रहा है। <laughs> कॉन्जुगेट का मतलब होता है उसका रेसिप्रोकल। बस को थोड़ा सा रीअरेंज करना चैलेंज रहता है, बाकी सब ठीक है, क्योंकि सेवेंटी फाइव का अपन कुछ कर नहीं सकते, तोड़ सकते हैं ना इसमें कुछ बना सकते हैं, और एंगल उन्होंने, वैल्यू उन्होंने डिफाइन कर दी है।
सोलह नहीं चौ फोर्टीन आएगा। <laughs> देखो ऐसे नंबर आ रहे हैं, इसका मतलब है कैलकुलेशन आसान होगा। अगर अगर रूट टू टू ये सब दिख रहा है तो फिर वहाँ पे हो सकता है कि कुछ ना कुछ कैंसिल आउट नहीं हो रहा है, कुछ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, माइनस नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा। ऐसे नंबर्स दिख रहे हैं तो बढ़िया है, इसको करेंगे। ठीक है, तो trigonometry के बाकी के सवाल अब अपन करेंगे मंडे को। और कोई किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो अब वो पूछ लो।